आज अपन पढ़ेंगे यहाँ पर complex regional pain syndrome, जिसको अपन शॉर्ट में कह सकते हैं सी आर पी एस। इसको अपन यहाँ पे कह सकते हैं sudeck's dystrophy, reflex sympathetic dystrophy. तो अपन यहाँ पर पढ़ रहे थे कॉम्प्लिकेशंस ऑफ fractures. तो पहले यहाँ पर अपन ने पढ़ा था कि कॉम्प्लिकेशन ऑफ fractures को अपना तीन तरह से क्लासीफाई किया था। फर्स्ट था इमीडिएट कॉम्प्लिकेशन, उसके बाद सेकंड आता है अर्ली कॉम्प्लिकेशन, उसके बाद थर्ड है लेट कॉम्प्लिकेशन। तो जो लेट जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं वो अपन को फ्रैक्चर होने के कुछ महीनों बाद या फिर कुछ सालों बाद देखने को मिलता है। तो जो लेट कॉम्प्लिकेशन है इसके अंदर अपन आज यहाँ पे पढ़ रहे हैं सुडेक, sudeck dystrophy या फिर Reflexe sympathetic dystrophy, जो कि लेट कॉम्प्लिकेशन के अंदर अपन को देखने को मिलता है। हाँ, तो अपन यहाँ पे स्टार्ट करते हैं complex regional pain syndrome, Sudeck's dystrophy या फिर Reflexe sympathetic dystrophy. तो this is term given to a group of vague painful condition observed as the sequel of trauma. तो यहाँ पे लिखा हुआ है दिस इज टर्म, कौन सी term, complex regional pain syndrome की जो टर्म दी हुई है वो, इसका मतलब क्या है, जो ये एक तरह की group of vague painful condition है, मतलब ये एक तरह की अस्पष्ट पेनफुल कंडीशन है जो कि अपन को ग्रुप में देखने को मिलती है और ये अपन को ऑब्जर्व होती है सिक्वेल, सिक्वेल ऑफ ट्रोमा में, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है the trauma is sometime relatively minor. तो कभी-कभी क्या होता है, जो ट्रोमा है वो माइनर हो सकता है and hence symptoms and signs are out of proportion of the trauma. तो, तो यहाँ पे लिखा हुआ है द जो ट्रोमा होता है समटाइम्स वो कभी-कभी माइनर हो सकता है और इसलिए यहाँ पर जो सिम्टम्स एंड जो साइंस देखने को मिलते हैं अपन को complex regional pain syndrome के अंदर, वो ट्रोमा के प्रोपोर्शनल के बाहर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसके दो तरह के टाइप होते हैं, टाइप 1 एंड टाइप 2, जो अपन नेक्स्ट पेज पे पढ़ेंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है टाइप 1 जो कि अपन को 90% देखने को मिलता है, occurs where there is injury और illness with no direct evidence of nerve damage of the affected limb. जो अफेक्टेड जो लिम्ब है वहाँ पर, वहाँ के नर्व्स की बात हो रही है, तो वहाँ पर जो नर्व्स का डैमेज होता है वो डायरेक्ट अपन उसका एविडेंस नहीं कर पाते हैं, किसके साथ, इंजरी और इलनेस के साथ। उसके बाद जो टाइप 2 आता है उसको यहाँ पे कहते हैं कोलेजिया, जो कि अपन को 10% देखने को मिलता है। कोजेल्जिया जो यहाँ पर लिखा हुआ है occurs when there is a distinct evidence of injury to the nerve. तो यहाँ पे जो इसका एविडेंस होता है इंजरी ऑफ नर्व का, वो डिस्टिंक्ट होता है, मतलब यहाँ पर होता है और वहाँ पर अपन को देखने को नहीं मिलता इसका एविडेंस। उसके बाद लिखे हुआ है यहाँ पे इसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस जो कि है clinical features consist of pain, hyper हाइपर एस्थीसिया, उसके बाद टेंडरनेस एंड स्वेलिंग, जो इसके क्लिनिकल फीचर्स है उसके अंदर इंक्लूड होते हैं। अपन को यहाँ पर पेन देखने को मिलेगा, स्वेलिंग देखने को मिलेगी, टेंडरनेस भी देखने को मिलेगी और यहाँ पर हाइपर एस्थीसिया भी अपन को देखने को मिलेगा। उसके बाद जो कंडी स्किन है उसके ऊपर क्या क्या देखने को मिलेगा, स्किन बिकम, जो स्किन है वो बन जाती है रेड, सीनी एंड वार्म अपन को देखने को मिलती है अर्ली स्टेज के अंदर। ये यहाँ पर अर्ली स्टेज की बात हो रही है। फिर यहाँ पर आता है लेट स्टेज, तो लेट स्टेज में अपन को क्या देखने को मिलेगा, प्रोग्रेसिव एट्रोफी ऑफ स्किन की एट्रोफी देखने को मिलेगी, muscles and nails occurs in the late stage, ठीक है। उसके बाद आता है यहाँ पे जॉइंट डिफॉर्मिटीज अपन को देखने को मिल सकती है, जॉइंट के अंदर कोई डिफॉर्मिटी हो जाएगी और यहाँ पर देखने को मिल सकता है and stiffness ensure. X-ray show characteristics spotty rarefaction, जो, जो यहाँ पर एक्सरे होता है वो स्पोर्टी रेयरफैक्शन को अपन को बताता है। उसके बाद आता है इसके कुछ इन्वेस्टिगेशन कि अपन किस तरह से इसका इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। तो अपन इसका इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, अ, थ-, थर्मोग्राफी का यूज़ कर सकते हैं। एक्सरे से अपन इसको देख सकते हैं। एक्सरे के अंदर अपन को क्या देखने को मिलेगा, सो पैची ऑस्टियोपोरोसिस अपन को देखने को मिलेगा। बोन स्कैन करवा के अपन इसका इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। बोन डेंसिटो, डेंसिटोमेट्रिक करवा सकते हैं एंड ईएमजी अपन करवा सकते हैं। ईएमजी की फुल फॉर्म होती है यहाँ पे इलेक्ट्रोमायोग्राफी, ठीक है। तो ये सब करवा के अपन इसका इन्वेस्टिगेशन करवा सकते हैं। उसके बाद आता है इसका ट्रीटमेंट। इसके ट्रीटमेंट में क्या है ना, ये ऐसी कंडीशन होती है जो पेशेंट को इस-, मतलब बताना इजी नहीं होता। इसके ट्रीटमेंट और इसका ट्रीटमेंट में प्रोलॉन्ग्ड टाइम लगता है, मतलब काफ़ी टाइम लगता है इसके ट्रीटमेंट में। तो यहाँ पर भी ये लिखा हुआ है it is a difficult condition, ये काफ़ी डिफिकल्ट कंडीशन है to explain to the patient. जो पेशेंट को एक्सप्लेन करने में अपन को थोड़ी कठिनाई हो सकती है, मतलब थोड़ी डिफिकल्ट कंडीशन होती है। And so the treatment is prolong, prolonged, और जो ट्रीटमेंट होता है वो उसका थोड़ा प्रोलॉन्ग्ड होता है। physiotherapy करवा के पर इसका ट्रीटमेंट दे सकते हैं। Physiotherapy constitute the principal modality of treatment. उसके बाद है यहाँ पर further trauma in the form of an, uh, operation और फोर्सफुल मोबिलाइजेशन इज डेट्रीमेंटल। उसके बाद किस तरह से आप इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं वो है यहाँ पे बीटा ब्लॉकर्स, केटामाइन, बिस, बिस्फोफोनेट्स, ये सब अपन इसका यूज़ कर सकते हैं, जिस कारण से अपन को यहाँ पर गुड रेस्पॉन्स देखने को मिलता है इस कंडीशन के अंदर। उसके बाद अपन यहाँ पर क्या करवा सकते हैं, बोटुलिनम टॉक्सिन से इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से अपन इसका ट्रीटमेंट करा, करा सकते हैं और इस कारण से यहाँ पर अपन को रिकवरी देखने को मिलेगी। उसके बाद में यहाँ पर लिखा हुआ है in resistance cases sympathetic blockers may aid in recovery, prolong physiotherapy and patient no on the part of doctor and the patient is usually rewarding. तो यहाँ पर अपन physiotherapy करवाएंगे काफ़ी टाइम तक, तो इसके अंदर जो पेशेंट है उसके अंदर इतना पेशेंस होना चाहिए कि वो वहाँ लंबे टाइम तक ट्रीटमेंट ले सके, उसको लंबे टाइम तक ट्रीटमेंट देना है, उसको प्रोलॉन्ग्ड physiotherapy देनी है, उसके बाद वो जो पेशेंट है वो ठीक हो सकता है। तो यहाँ पर आज अपन ने पढ़ा complex regional pain syndrome, जो कि काफ़ी छोटा सा टॉपिक था, जो कि आता है कॉम्प्लिकेशंस ऑफ fractures के अंदर ही एक तरह का कॉम्प्लिकेशन है जो कि fractures के बाद अपन को देखने को मिल सकता है पेशेंट के अंदर। Thank you so much.